हेलो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी में नारियल पीने के फ़ायदों के बारे में आपने बहुत लोगों से सुना होगा, लेकिन हमेशा दिमाग में सवाल आता होगा कि क्या वास्तव में ये फ़ायदा करता है, इस नारियल का पानी पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए। तो मैं डॉक्टर सुशीला सैनी आज आपको बताने जा रही हूँ प्रेगनेंसी में नारियल पानी पीने के कितने फ़ायदे हो सकते हैं, कितना लेना चाहिए, कितने फ्रिक्वेंटली लेना चाहिए, कितना अमाउंट लेना चाहिए और या इसे लेना नहीं चाहिए। तो इन सारे सवालों के जवाब आज आपको हम इस वीडियो में देने वाले हैं। प्रेगनेंसी में नारियल पानी पीने के कई सारे फ़ायदे हैं, नुकसान तो बहुत कम है, बट पहले हम फ़ायदों के बारे में बात करेंगे। जैसे ही प्रेगनेंसी में शुरुआत होती है तो उल्टियों का मन करता है, जी मिचलाता है, कुछ खाना पीना अच्छा नहीं लगता, टेस्ट ऑल्टर हो जाता है। तो ऐसी सारी स्थिति में नारियल का पानी बहुत फ़ायदा करता है, आराम से पिया जाता है, शरीर में पानी की कमी भी पूरी करता है, जी मिचलाने की समस्या को कम कर देता है, इसके अलावा डिहाइड्रेशन से बचाता है और बच्चे की ग्रोथ में फ़ायदा करता है। दूसरा, जब भी प्रेगनेंसी होती है तो थोड़ा एसिडिटी की समस्या हो जाती है। कई बार डॉक्टर आपको कहते हैं कि बच्चे के चारों तरफ पानी की कमी है, तो ऐसी स्थिति में भी नारियल पानी पीने की सलाह दी जाती है, क्योंकि नारियल का पानी पीने से थोड़ा सा पानी की कमी शरीर में पूर्ति हो जाती है और उसका टेस्ट अच्छा होता है तो इसको लिया जा सकता है। तो दिन में दो से तीन बार आप आराम से नारियल का पानी पी सकती हैं। नारियल का पानी जब एक बार लेते हैं तो उसमें पचास साठ एम एल से ज़्यादा इन्फेक्ट नहीं होता है, बट डेफिनेटली बड़े नारियल आते हैं जिसमें आप क्लब करके एक ग्लास तक आराम से पानी पी सकती हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। इसके अलावा ही किसी किसी लेडीज़ को प्रेगनेंसी में क्रैम्प्स की समस्या होती है, यानी मसल क्रैम्प्स आते हैं, तो नारियल के अंदर पोटेशियम काफ़ी मात्रा में होता है, तो कैल्शियम की गोली तो सप्लीमेंट में दे दी जाती है, यानी डॉक्टर आपको आयरन और कैल्शियम दोनों लिख के देते हैं, लेकिन पोटेशियम का एज सच कोई सप्लीमेंट नहीं दिया जाता। तो नारियल का पानी पोटेशियम का एक रिच सोर्स है, यानी उसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में पोटेशियम होता है, जिससे कि मसल क्रैम्प्स आपके कम हो जाते हैं। इसके अलावा नारियल के पानी में थोड़े इम्यूनिटी बूस्टर्स भी होते हैं जो कि आपको रोग से लड़ने की शक्ति प्रदान करते हैं, तो यानी कि प्रेगनेंसी में इन्फेक्शन के रेट कम हो जाते हैं और दूसरी बीमारियां होने के चांसेस भी काफ़ी कम हो जाते हैं। नारियल पानी पीने से जो शरीर में पानी की कमी पूरी होती है, तो उसके अलावा जिसके कारण ब्लड का सर्कुलेशन भी बढ़ जाता है, यानी कि डिहाइड्रेशन के साथ साथ ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है, जो कि ऑक्सीजन की मात्रा पूरी करने में फ़ायदा करता है, इससे कि बच्चे की ग्रोथ अच्छी होती है। तो यानी कि अगर आपके बच्चे की ग्रोथ नहीं हो पा रही तो भी नारियल पानी की पीने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा ये खून में जो कमी होती है उसको भी पूरी करता है। इसके अलावा इसमें कई प्रकार के antioxidants होते हैं जो कि बच्चे की हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। इसके अलावा मिनरल्स भी इसमें कई प्रकार के, पोटेशियम के अलावा बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं जो भी प्रेगनेंसी के लिए हेल्पफुल होते हैं। और अगर पानी पीने के साथ आप नारियल खाती भी है, यानी कच्चा नारियल आप खाती है, तो उसमें जो फाइबर की मात्रा होती है तो आपका डाइजेशन भी अच्छा रखती है। और अगर नारियल का पानी जैसे आप खाना खाने के बाद पीते हैं तो उससे आपका डाइजेशन सुधरता है, अच्छा रहता है। तो प्रेगनेंसी में कई बार आपको कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहती है तो उसका भी इससे निदान हो सकता है। तो ये तो आपने जान लिया कि नारियल पानी पीने के बहुत सारे फ़ायदे हैं।
अब क्या इसको बहुत ज़्यादा मात्रा में लेने से कोई नुकसान भी हो सकता है? तो उसके नुकसान के बारे में अगर हम सबसे पहले बात करें तो एज सच इससे कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन फिर भी अगर अपन ज़्यादा मात्रा में लेते तो कई बार गला ख़राब होने की समस्या हो सकती है, खराश हो सकती है, या फिर किसी किसी को अगर नारियल के किसी कंटेंट से एलर्जी हो तो एलर्जिक रिएक्शन हो सकती है। तो इंसान को पहले से पता होती है कि मुझे इससे एलर्जी है तो उस चीज़ को ना ले। और कई बार नारियल का पानी पीने के बाद किसी किसी को ईचिंग हो सकती है, तो वो भी एक एलर्जिक रिएक्शन का ही पार्ट है। तो अगर ऐसा कुछ हो तो आप नारियल पानी अवॉइड कर सकती हैं। तो एज सच मोटे तौर पर नारियल पानी पीने के कोई नुकसान नहीं है, बट डेफिनेटली लिमिट में लिया हुआ हर चीज़ अच्छी होती है। आप रेगुलरली दिन में दो से तीन बार पानी पी सकती हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि नारियल पानी पीने के कितने सारे फ़ायदे हैं, तो आप अपने रूटीन में ऐड ज़रूर कर सकती हैं और अति ना करें। अगर फिर भी आपके कोई इससे जुड़े सवाल अभी आपके बचते हों, रहते हों, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।